हमारे पति पत्नी के बीच में रिश्ते सही ढंग से नहीं होते, या जिनसे हमारा तालमेल अच्छा है तो हम बहुत सारी बातें कहने से संकोच कर जाते हैं, सही ढंग से हम अपनी बात नहीं कह पाते। ऐसा क्यों होता है और इसकी वजह से क्या क्या दिक्कतें आती है, तो हम इसी पर चर्चा करेंगे। पर आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि Video की नोटिफिकेशन आपको मिले। जब बच्चे बड़े हो गए और वो फ़ोन में बात कर रहे हैं तो ज़्यादातर मम्मियों को ये शक रहता है कि ये पता नहीं क्या बात कर रहा है, किससे बात कर रहा है, या हमारे हस्बैंड कहीं बात करते हैं तो हमको शक होता है कि किससे बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं। और होता क्या है, अच्छा यही चीज़ पत्नी के लिए भी बोली जा सकती है कि अगर वो ज़्यादा देर तक कहीं बात करती है तो मन में ये आता है कि कहाँ बात कर रही है, क्यों बात कर रही है, किससे कर रही है, अगर हमको जानकारी नहीं। तो होता क्या है कि अगर हम सही ढंग से उनसे पूछ नहीं पाते हैं तो ये गलत तरीके से बातें फिर होने लगती हैं। क्योंकि अगर वो सच में काम की बात हो रही थी और हमारे अंदर शक आ गया कि कहीं पर कुछ गलत है, तो स्वाभाविक सी बात है कि हम सही ढंग से बात नहीं करेंगे। और हम क्या करते हैं कि ताने देना शुरू कर देते हैं, चाहे बच्चों को हो, पत्नी को हो, पति को हो। हम अपना जो बात करने का तरीका है वो बदल देते हैं, जबकि सामने वाला सही है पर फिर भी हम उससे सही ढंग से बात नहीं करते हैं। हम हर वक्त ताने दे करके बात करना शुरू कर देते हैं और इस वजह से रिश्ते बहुत ज़्यादा खराब होने लगते हैं। और रिश्ते खराब ना हो इसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर है और इसलिए हमको सही ढंग से सही जानकारी लेना चाहिए। अगर हमारे मन में शक है अपने पति के लिए, अपनी पत्नी के लिए या अपने बच्चे के लिए, तो आप उनको बैठाइए, उनसे खुलकर बात करिए। और हमेशा छोटी बात हो बड़ी बात हो, आपके मन में अगर शक आ गया है किसी भी बात को लेकर के, तो ये मत सोचिए कि सामने वाले को बुरा लगेगा, क्योंकि वो और ज़्यादा बुरा होता है जब आप ताने मारते हो, अपनी पत्नी को मारते हो, अपने पति को मारते हो या बच्चे को मारते हो। ये बेहद गलत बात है। जो भी है आप उनको बताइए कि आप उनका साथ दोगे। अगर कुछ गलत है तो भी आप गलत भी जानना चाहते हैं और उसमें आप उसको पनिश नहीं करोगे। तो पूरी बात, सही बात जानने की कोशिश करिए। और जब तक आप सही बात ना जाने तो अपने बच्चे पर, अपने पति पर या पत्नी पर ऐसे ताने दे करके बातें मत करिए। क्योंकि होता क्या है कि अगर कुछ भी नहीं है, सच्चाई कुछ भी नहीं है जो आपने सोच रखा है, तो रिश्ता इतना ज़्यादा खराब हो जाएगा, इतनी ज़्यादा कड़वाहट मन में आ जाएगी कि जब आप समझोगे उस बात को, जानोगे, तब तक बहुत ज़्यादा देर हो जाएगी।
क्योंकि आजकल ये बहुत ज़्यादा हो गया है हर घर में कि फ़ोन पर तो लोग बहुत ज़्यादा इंगेज रहते हैं, बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, बहुत ज़्यादा चैट करते हैं। लेकिन बातें करने का ये मतलब नहीं है कि हम गलत हैं हर जगह पर। सच में अब ये माहौल हर घर में देखा जा रहा है कि अगर बहुत देर तक कोई फ़ोन पर इंगेज है तो चाहे वो अपना काम ही क्यों ना कर रहा हो, उसे घर में ताने दिए जाने लगते हैं। तो बच्चा हो, पति हो, पत्नी हो, कोई भी हो, आप उनसे बैठाइए, बात करिए। जहाँ पर खुल करके बात नहीं होगी वहाँ कभी रिश्ता अच्छा नहीं होगा, चाहे बच्चे से हो, चाहे पत्नी से हो, चाहे पति से हो। हम सोचते हैं कि किसी को देख करके कि उनके घर में कितना अच्छा माहौल है, वो हम बनाते हैं। हम अगर ताने देंगे या हमारा स्वभाव ऐसा है कि हमसे कोई बात ही नहीं कर सकता है ढंग से, हम किसी से बात ही नहीं करते, तो वो हमसे क्यों कुछ बताएगा आकर के। इसलिए अपने व्यवहार को, अपने बातचीत के तरीके को सही रखिए और जब तक कोई सच्चाई सामने ना आए तो ऐसे ताने दे करके बातें करना पति से, पत्नी से, बच्चे से बिल्कुल भी सही नहीं होता है। और एक खुलापन रखिए घर में, बातचीत हर रिश्ते में खुल करके करिए। थोड़ी देर को बुरा भले लगेगा लेकिन चीज़ें साफ हो जाएंगी। और अगर बातें साफ नहीं होंगी और उसमें उलझते जाएंगे तो ये रिश्ते के धागे जब उलझ जाते हैं तो इनको सुलझाना बहुत मुश्किल होता है, ये टूट जाते हैं। इसलिए कहीं पर कोई शक है तो बात खुल करके करिए, अपने आप सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो आज का Video अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय बाय।